मध्यप्रदेश विधानसभा चुनाव में हार के बाद अब कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। चुनाव की तैयारियों को लेकर प्रदेश कांग्रेस प्रभारी भंवर जितेंद्र सिंह राजधानी भोपाल पहुंचे, जहां उन्होंने कांग्रेस मुख्यालय पर अहम बैठक ली है, जिसमें प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी, पूर्व पी सी सी चीफ कमलनाथ, राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह सहित वरिष्ठ कांग्रेस नेता मौजूद रहे। वहीं मीडिया से चर्चा करते हुए भंवर जितेंद्र सिंह ने कहा कि विधानसभा चुनाव परिणाम के दूसरे दिन कमलनाथ से प्रदेश अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था, लेकिन शीर्ष नेतृत्व ने तय किया था कि जब तक नए अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होती उन्हें जिम्मेदारी सौंपी गई थी। कमलनाथ प्रदेश के ही नहीं बल्कि देश के बड़े नेता हैं, हम सब उनका सम्मान करते हैं।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि माननीय श्री कमलनाथ जी सिर्फ प्रदेश के ही नहीं लेकिन देश के बहुत बड़े नेता हैं। श्री कमलनाथ जी ने अपना इस्तीफा नैतिक जिम्मेदारी मानते हुए चुनाव के रिजल्ट के अगले दिन ही उन्हें दे दिया था और उसके बाद शीर्ष नेतृत्व ने यह तय किया कि जब तक नए अध्यक्ष नहीं बनते हैं जब तक वो कंटिन्यू करें। और जो भी कोई इस तरह की कोई बात जो मीडिया द्वारा उठाई जा रही है, किसी ने भी बोला है, वो उसकी पर्सनल ओपिनियन हो सकती है। अखिल भारतीय कांग्रेस उनका बहुत सम्मान करती है, हम सब उनका बहुत सम्मान करते हैं। हमारे प्रदेश के बहुत बड़े नेता हैं और आगे भी नेता रहेंगे उनकी मदद से।
सर, लोकसभा चुनाव की तैयारी पे बता दीजिए कुछ।
देखिए अभी देखिए अभी है ना, सबसे पहले पी ए सी की बैठक है, पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की, उसके अंदर बहुत सारे जो अहम मुद्दे हैं वो तय होंगे। उसके बाद प्रदेश इलेक्शन कमेटी की बैठक है जिसमें तय होगा कि किस तरह से हम अपना प्रत्याशियों का चयन करेंगे। उसके बाद भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा की जो कार्यक्रम है और रूट चार्ट है उसके ऊपर चर्चा होगी। Thank you.
Thank you.
जी, आज वरिष्ठ जनों की बैठक थी, क्या निर्णय निकल के?
बड़ी महत्वपूर्ण बैठकें हैं और कुल मिला के आने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेके बैठकें अच्छे से चुनाव लड़ें और सफल हो सके, इसलिए जो निरंतर प्रक्रिया है चुनाव की, उसकी तैयारियों को लेके ये बैठक है। और बेशक समय कठिन है, लेकिन कांग्रेस चूँकि अंग्रेजों से भी लड़ाई लड़ी है तो इस दौर में भी लड़ लेगी, इसी भावना के तहत हमारी ये बैठकें चालू हैं और अच्छे रिजल्ट की प्रत्याशा है हम लोगों को कि यदि मेहनत करेंगे तो आने वाला समय अच्छा रहेगा।
लोकसभा भी सर पे है, इतने सारे वरिष्ठ जन भी इकट्ठे हुए।
हाँ, लोकसभा से की ही चुनाव को लेके ही ये सारी चीज़ें।